तो दोस्तों आज 8 दिसंबर 2023 बाजार में आज थोड़ा सा वॉलेटिलिटी जरूर था, बट अल्टीमेटली मार्केट जो है पॉजिटिव में ही क्लोजिंग दिया। साथ में निफ्टी 50 अपना मोस्ट अवेटेड लेवल 21,000 उसको भी अचीव कर लिया और क्लोजिंग भी दिया उसके काफ़ी नज़दीक जाके बीस हज़ार नौ सौ उनसत्तर पॉइंट पे करीब 0.33% तेज़ी के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल रात की साढ़े दस की वीडियो में क्लियर कट मेंशन कर दिया था कि आज बाजार पे एक अच्छा खासा तेज़ी होने का चांस है। तो दोस्तों मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को तो सब्सक्राइब करके रखिए और साथ में आज रात की साढ़े दस की वीडियो जरूर फॉलो करना, क्योंकि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक के लिए जरूर इंपॉर्टेंट होने जा रहा है और उसके बीच में भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा, तो हर एक वीडियो फॉलो करते जाना। तो बेसिकली आज जो मार्केट में आखिरी एक से डेढ़ घंटे के भीतर तेजी हुआ है उसके पीछे रीज़न है दोस्तों आज आरबीआई का एमपीसी मीटिंग की आउटकम, और उसके बाद ही हमने देखा एकदम से बीच में ड्रॉप, फिर से एकदम से रिकवरी। तो देखिए आज जो अल्टीमेटली तेजी हमें देखने को मिला मार्केट के अंदर उसके पीछे रीज़न है bank Nifty, bank Nifty financial service sector और आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर तो आज काफ़ी अच्छा तेजी था, खास करके बड़े आईटी कंपनीज, चाहे एलटीआई माइंडट्री की बात करें, चाहे हम बात करें इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस के अंदर काफ़ी अच्छा तेजी था। और खास करके बैंक निफ्टी जिसके अंदर वेटेज सबसे ज़्यादा है निफ्टी फिफ्टी का, तो आप देख ही सकते हो 0.90% ऊपर आके क्लोजिंग दिया। अब आइए देख लेते हैं, एकदम शुरू से शुरुआत करेंगे कि एमपीसी मीटिंग की आउटकम के रूप में क्या कुछ हमें देखने को मिला, क्या कुछ स्टेटमेंट दिया है हमारे गवर्नर की तरफ से। तो चलिए यहाँ पे डिस्कशन शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक एक करके स्टेप बाय स्टेप मैं आपको प्रेजेंट करता हूँ। द बेंचमार्क लेंडिंग रेट मतलब repo rate will remain unchanged at 6.5%। तो यहाँ पे क्लियर कट स्टेटमेंट दे दिया कि प्रीवियस जो रेट था 6.5% उसको ही कंटिन्यू करेगा, कोई भी यहाँ पे चेंज वगैरह नहीं होगा। Reserve Bank of India RBI governor Shaktikanta Das announce on 8 December, मतलब आज के दिन, following the conclusion of the 3 day meeting of the central bank's monetary policy committee. तो बेसिकली ये 3 दिन का मीटिंग था जिसका आउटकम के रूप में ये चीज़ हमें देखने को मिला, मतलब जो रेपो रेट है वो कंटिन्यू रहेगा अनचेंज। उसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट फोरकास्ट भी आया है उनके तरफ से, और एक्चुअली इसी वजह से बाजार में सेकेंड हाफ में आखिरी समय पे तेजी देखने को मिला। ये देखिए आदर की अनाउंसमेंट, इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन, तो इन्फ्लेशन का एक प्रोजेक्शन दिया है, पहले जो था उसको रिटर्न करने की यहाँ पे फैसला लिया है 5.4%, इसके पहले भी फोरकास्ट किया था, इस बार उसको अनचेंज रखा। मतलब इंडिया का जो प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर पे इन्फ्लेशन रेट है करीब करीब 5.4% के आसपास होने का चांस है, आरबीआई के द्वारा ये फोरकास्ट किया है। But at the same time इस बार हमने देखा क्योंकि क्वार्टर टू की जीडीपी नंबर इंडिया का काफ़ी बढ़िया था, काफ़ी इंप्रेसिव था, इवन जो फोरकास्ट आया था उससे काफ़ी हाई पे था, तो जिसके ऊपर नज़र रखते हुए आरबीआई ने भी अपना फोरकास्ट को चेंज कर दिया। पहले फोरकास्ट किया था 6.5% मतलब ओवरऑल फाइनेंशियल ईयर किया, इस बार देखिए चेंज करके उसको 7% कर दिया। और ये दोस्तों एक मैसिव चेंज, आप देख सकते हो कहाँ पे 6.5% और कहाँ पे 7%। और जस्ट बिकॉज हमने देखा आज बाजार क्लोजिंग होने के लगभग वही डेढ़ दो बजे के आसपास से आप देख सकते हो शेयर मतलब जो मार्केट में एकदम से ऐसा लगा कि जान आ चुका है। एकदम से सीधा सीधा देखिए निफ्टी फिफ्टी रिकवर किया, सीधा सीधा देखिए बीच में कुछ पॉइंट यहाँ पे ड्रॉप हो गया था, करीब करीब बीस हज़ार साढ़े आठ सौ के आसपास पहुँच गया था। वहीं अगर हम बात करें करीब करीब देखा जाए सौ पॉइंट के ऊपर हमें रिकवरी देखने को मिला। और सेम चीज़ अगर हम बात करें बैंक निफ्टी भी देखिए बीच में एकदम से फ्लैट पे पहुंच गया था, उसके बाद देखिए एकदम से रिकवरी देखने को मिला। होपफुली दोस्तों आपके सामने सब कुछ क्लियर हो चुका है कि क्यों आज बाजार पे लास्ट आखिरी जो डेढ़ से दो घंटा है उसके भीतर हमें एकदम से चेंजेस या तेज़ी देखने को मिला। अब देखिए ये तो डोमेस्टिक मार्केट का अपडेट मैं आपको दे दिया, और भी कुछ अपडेट्स आगे हम डिस्कस करेंगे। चलिए थोड़ा सा हम देख लेते हैं इंटरनेशनल मार्केट में यानी ग्लोबल मार्केट में क्या कुछ हुआ आज की डेट पे। तो कल रात पे हमने देखा था डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज, एक तो डाउ जोन्स के अंदर थोड़ा तेज़ी मतलब ऑलरेडी आपको बैंक्स में थोड़ा बहुत हमें पॉजिटिव देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो रात में क्लोजिंग दिया था 0.17% ऊपर आके, खास करके नैस्डैक। तो आज जो आईटी सेक्टर पे तेजी देखने को मिला उसके पीछे का श्रेय जाता है दोस्तों नैस्डैक को। नैस्डैक में basically tech sector, IT sector listed है। और कल रात में मैं आपको क्या बोला था याद करके देखिए, जो लोग देखा था उनको अच्छे से मालूम होगा कि नैस्डैक में अगर एक से डेढ़ परसेंट के आसपास तेजी में क्लोजिंग हो जाता है तो आज इंडियन आईटी सेक्टर्स में एक अच्छा बूस्ट आ सकता है। और वैसा ही हुआ, चाहे Infosys की बात करें, विप्रो की बात करें, एल टी एम की बात करें, कंप्लीटली पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया काफ़ी ऊपर जाके। सेम चीज़ देखिए सुबह में जो डाउ जोन्स का फ्यूचर है, आ, बीच में हमने देखा था थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ था, उस समय इंडियन मार्केट भी थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ था, फिर एकदम से रिकवरी हमें देखने को मिलेगा। सेम चीज़ अगर देखा जाए नैस्डैक, नैस्डैक तो फिलहाल नेगेटिव में है, बट मतलब नैस्डैक का जो फ्यूचर है, ठीक है, आज सुबह सुबह यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे था, उसके बाद एकदम से रिकवरी देखने को मिला। तो इसका दोस्तों आपको फाइनल अपडेट आज रात की वही साढ़े दस के वीडियो में क्लियर कर मेंशन कर दूंगा। बाकी बात करें यहाँ से थोड़ा बहुत नेगेटिव अपडेट है कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में फिर से आज सुबह सुबह एकदम से स्पाइक देखने को मिला और अभी की बात करें लगभग 1.37% ऊपर पहुंच चुका है। बाकी बात करें Brent crude, Brent crude actually बीच में बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो गया था, तो जिसके कारण थोड़ा सा हमें रिकवरी देखने को मिला ब्रेंट क्रूड की प्राइस के अंदर 1.65% ऊपर आके अभी फिलहाल ट्रेड चल रहा है। अब बात यह है इतने सारे न्यूज़ के बीच में जो एक ऐसा ग्रुप था अदानी ग्रुप, लास्ट दो से तीन दिन के भीतर भीतर कहाँ से कहाँ पहुँच गया, मतलब एक एक दिन में एक एक शेयर पंद्रह बीस दस दस परसेंट की अपर सर्किट तक भी लग रहा था, बट आज की डेट पे वो सारे शेयर कहीं ना कहीं एकदम से क्रैश किया। क्रैश मतलब बहुत सारे शेयर में गिरावट हुआ, बहुत सारे शेयर में क्रैश भी हुआ। जैसे कि आप देख सकते हो एसीसी सीमेंट आज क्लोजिंग दिया 0.61% गिरावट के साथ। अदानी एनर्जी सोल्यूशन यानी ट्रांसमिशन इसका पुराना नेम था, इसमें आज क्रैश हुआ 6% के आसपास। अदानी एंटरप्राइज की बात करें ध्यान से देखना ये निफ्टी का शेयर है, इसमें गिरावट हुआ करीब करीब 2% के आसपास। अदानी ग्रीन की बात करें करीब चार साढ़े चार परसेंट गिरा। अदानी पोर्ट की बात करें ध्यान से देखना ये निफ्टी का शेयर है, इसमें भी डेढ़ परसेंट के ऊपर हमें गिरावट देखने को मिला। अदानी पावर फिर से क्रैश किया जो कि बीच में काफ़ी तेजी था, बुल रन देखने को मिला था, इसमें भी साढ़े चार परसेंट आज गिरा। टोटल गैस की बात करें मार्जिनल क्लोजिंग हुआ, कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं। विलमर के अंदर भी चार साढ़े चार परसेंट की क्रैश। अंबुजा सीमेंट में दो परसेंट की गिरावट, एनडीटीवी के अंदर पाँच से छः परसेंट की क्रैश देखने को मिला। तो दोस्तों नेक्स्ट जो वीडियो है उस वीडियो में मैं आपको अदानी ग्रुप के ऊपर सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा, सारे डिटेल, सारे न्यूज़ कवर कर दूंगा, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है अदानी ग्रुप के खास करके शेयर होल्डर के लिए, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना। ओके, सो आज बहुत सारे सेक्टर में गिरावट भी था, बहुत सारे सेक्टर में रिकवरी भी था। जैसे कि एफएमसी सेक्टर आज लगभग एक परसेंट के करीब करीब गिरा, बैंक निफ्टी में zero point nine zero percent की तेजी था। IT sector खास करके आज काफ़ी अच्छा यहाँ पे मूवमेंट दिया one point three one percent, और उसके साथ साथ आपके फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी थोड़ा बहुत हमें तेज़ी देखने को मिला zero point nine one percent के आसपास। ऑटो सेक्टर में हल्का फुल्का कमजोरी था zero point five five percent के आसपास। अब बात करेंगे आज की डेट में दोस्तों, बहुत सारे ऐसे कंपनी की शेयर्स है जो कि अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया और बहुत सारे शेयर अपना फिफ्टी टू वीक्स हाई भी टच किया, जैसे कि IREDA। दोस्तों ज़्यादा पुराने बात नहीं है, आप अगर इस चैनल को फॉलो करते हो आपको अच्छे से याद होगा, बस एक दिन पहले का वेडनेसडे साढ़े नौ की वीडियो याद करके देखिए। वेडनेसडे साढ़े नौ की भी मैं आपको क्या कहा था कि आपके पास अगर शेयर तो सेल मत करना, बस चुपचाप देखते जाइए। आप, आप अगर परचेस करना है तो परचेस कीजिए या तो चुपचाप देखते जाइए, क्योंकि बड़े इन्वेस्टर्स ना लगातार इन्वेस्ट कर रहा था। मैं आपको वॉल्यूम भी दिखाया था फुल प्रूफ के साथ, और आज की डेट में एकदम सीधा सीधा विस्फोट हुआ। और इसका भी अपडेट दोस्तों आज रात की एक वीडियो में कर दूंगा। फिलहाल आज शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया है लगभग सेवेंटी थ्री रुपीज़ के ऊपर जाके। और भाई साहब इसको हम क्या बोले, एच एल तो है गजब का, और आज की डेट में फिर से अपना ऑल टाइम हाई टच कर लिया। जैसे कि कल रात की एक वीडियो में भी कहा था कि एक बहुत बड़ा डील वगैरह हो सकता है बाहर की कुछ कंपनीज, जैसे कि फिलीपींस हो गया, अर्जेंटीना हो गया, नाइजीरिया हो गया, ये सारी कंपनीज काफ़ी इंटरेस्ट शो किया तेजस जो फाइटर एयरक्राफ्ट है उसको खरीदने के लिए, और जिसके चलते एकदम शुरुआत में फिर से ये भाई साहब अपना ऑल टाइम हाई टच कर लिया। नेक्स्ट शेयर की बात करें, आरबीएल बैंक भी आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया। साथ में एलआईसी की शेयर आज अपना 52 वीक्स हाई टच किया। साथ में tata power का शेयर आज शुरुआत में ही आप अपना ऑल टाइम हाई टच किया, बट उसके बाद वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया। नेक्स्ट है दोस्तों टाइटन कंपनी लिमिटेड जो कि टाटा ग्रुप से शेयर है, ये भी आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया। नेक्स्ट है दोस्तों भारत डायनामिक लिमिटेड बीडीएल, तो ये शेयर भी आज हमने देखा शुरुआत में आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया। लास्ट एंड फाइनल शेयर आपके IT sector से एलटीआई माइंडट्री भी आज अपना ऑल टाइम हाई टच किया। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था, आगे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आएगा चार से पाँच, तो वो सारे वीडियो जरूर देखना और खास करके रात की जो साढ़े दस की वीडियो वो मिस मत करना। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।